और अब एक कविता जो मेरे तीसरे संग्रह से है, जो उन्नीस सौ छियानवे में संग्रह निकला था। इसका शीर्षक है घोषणा। मैंने जानबूझ के ये बात बताई कि ये तीसरे संग्रह से है जो उन्नीस सौ छियानवे में निकला था, ताकि ये न माना जाए कि कविता मैंने इधर लिखी। मैंने गौर से देखा और पाया कि राष्ट्र के प्रधान के जीवन में नींद नहीं। मैंने गौर से देखा और पाया कि राष्ट्र के प्रधान के जीवन में नींद नहीं। मंत्रिमंडल की बैठक हमेशा देर रात, हर जरूरी फैसला आधी रात के बाद, फौज की तैनाती का हुक्म ढाई बजे रात, विरोधियों की नजरबंदी का आदेश पौने तीन, चीनी पर टैक्स बढ़ाने का फैसला मध्यरात्रि के इर्द गिर्द, विदेश यात्रा की उड़ान रात दो बजे, विदेशी मेहमान का विमान पत्तन पर स्वागत तीन बजे, हत्यारों से मंत्रणा किसी भी क्षण, जीवन में नींद नहीं। राजा चुपके से काटता है चक्कर रात में, नए नए भेस में अलग अलग घात में, जो सोए उनके माथे से तकिया खींचता, फेंकता खलिहान में लुकाठी, मसुमात के खेत से मूली उखाड़ता, खोलता बदरू की पाठी, गुद्दा गटक फेंकता आंगनों में आठी, जीवन में नींद नहीं। माना कि वहां बहुत उजाला है, माना कि वहां बहुत उजाला है, फिर भी रात में रात तो है ही। और इधर आलम ये कि नौ बजते बजते ढेर, और दस तक तो देह के सारे पुर्जे खोल मैं विसर्जित हो जाता हूं नींद के महासमुद्र में। सो मैं भारत का एक नागरिक एतद्वारा घोषणा करता हूं कि नींद मुझे राष्ट्र के सर्वोच्च पद से ज़्यादा प्यारी है। एक कविता है, अभी दो साल पहले मैं गुजरात गया था ऐसे ही यात्रा के लिए। वहाँ गुजराती साहित्य का सम्मेलन भी था, तो मैं नडियाद भी गया। मैं सरदार का जन्म जहाँ हुआ था वहाँ भी गया, नडियाद के पास। और नडियाद में मैं गोवर्धन राम त्रिपाठी के घर गया। आप सबने सरस्वती चंद्र उपन्यास का नाम सुना होगा, पढ़ा होगा शायद, और बहुतों ने फिल्म देखी होगी सरस्वती चंद्र। वो प्रेम की महान गाथा है और शायद विश्व में जो कुछ महान प्रेम कथाएं लिखी गई हैं उनमें सरस्वती चंद्र है। वो गुजराती में है, उसका hindi अनुवाद चार खंडों में अभी आ गया है।
ये कविता गोवर्धन राम त्रिपाठी के घर पर उनको समर्पित है। इसका शीर्षक है कबूल। हे कवि, हे गाथाकार, तुम्हारी चौखट पर माथा टेकता कबूल करता हूँ नहीं संकोच कि मैंने कभी प्रेम नहीं किया, जाना ही नहीं। न निर्वात, न झंझावात, न कभी किसी उड़ते पक्षी के पंखों की हवा हठात आनंद पर। मेरे लिए दिन दिन रहा और रात रात, न गोधुली न प्रात, मैंने कभी प्रेम नहीं किया। भाग्यवान हैं वे जिनने प्रेम किया, उनसे भी अधिक वे जिन्हें प्रेम मिला। पर सबसे भाग्यवान हैं वो जिनके प्रेम के गीत गाए गए, और महान है वो जिसने गाए प्रेम के गीत। आज इस शिशिर की रात, आज इस शिशिर की प्रात, तुम्हारी चौखट पर माथा टेकता एक बार फिर कबूल करता हूँ कि मैंने कभी जाना नहीं प्रेम, पर जगता रहा रात रात तुम्हारी गाथा पढ़कर, अंधेरी सुनसान गलियों के काटता चक्कर, जैसे चक्रवात की टूटी हवा अपनी ही देह की लपटों में नाचता मैं, हे कवि, हे गाथाकार। और अब ये अंतिम कविता, ये कविता भी विभूति भूषण बंद्योपाध्याय के घर मैं गया, घाटशिला, जिन महान उपन्यासकार बांग्ला के, और उनके उपन्यासों पर सत्यजीत राय ने फिल्में बनाई, पाथेर पांचाली से लेकर सब, अपूर संसार सब। तो वो बहुत पवित्र स्थल है घाटशिला, स्वर्ण रेखा नदी के किनारे है। इसका शीर्षक है अर्घ्य। मेरा जलपात्र टूट गया प्रभु, मिट्टी का जलपात्र। मेरा जलपात्र टूट गया प्रभु, मिट्टी का जलपात्र। अपने ही जल के खारेपन से ध्वस्त, अपने ही रंध्रों के संताप से मेरा जलपात्र टूट गया प्रभु। और अब दोनों अंजुरियों में लाया हूँ जल स्वर्ण रेखा की धारा से। खोलो कपाट प्रभु, आने दो अंदर, खिरता जा रहा है जल अंजुरियों के पोरों से।
टूटने दो सारे जलपात्र, रिसने दो जल, देखो उधर, भरा है बादलों से नभ, भरी है पूरी पृथ्वी जल से। यह पृथ्वी भी तो जलपात्र है प्रभु का। मैं भी तो तुम्हारा ही जलपात्र हूँ प्रभु। मेरी देह एक भाप, लो स्वीकार करो यह अर्घ्य, जलहीन जल यह शब्द, जल मेरे प्रभु स्वीकार करो।